हेलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे यूटुब चैनल स्टडी जोन पर दोस्तों स्टाफ नर्सिंग की एक और न्यू भरती की नोटिफिकेशन जारी कर दी गई है स्टाफ नर्सिंग के जितने उमिद्वार हैं जो उमिद्वार दिल्ली हेल्थ स्टेट मिसन की वेक वेकेंसी की नोटिफिकेशन यहां पर जारी हो चुकी है पर दोस्तों इस वेकेंसी में स्टाफ नर्सिंग की पद तो कम है पर दोस्तों यहां पर जो आप सभी की जो सैलरी है वो काफी ज्यादा अच्छी है यानि कि दोस्तों 80,000 से प्लस उमिद्वारों को यहां पर सैलर फिल करेंगे उनकी ना इंटर्व्यू होगी ना रिटेन होगी दोस्तों यहां पर उन सभी को on merit basis पर selection किया जाएगा साथ ही दोस्तों उनके यहां पर जो है इंटर्व्यू कंडेक्ट कराई जाएगे दोस्तों इसकी last date बहुत नजदीक है मैंने इसके बारे में आप सभी को पहले भी अपडेट किया था फिर से इस वीडियो के मादम से आप सभी को दुबारा अपडेट कर दे रहा हूं step by step हर एक अपडेट को समझ लीजेगा कि आप सभी को अपने इंटर्व्यू के लिए कहां पर जाना है और कैसे जाना है और क्या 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 डॉक्मेंट लेके जाना है वह सारी चीज़ आप सभी को मैं अपडेट करने वाला हूं सबसे पहले दोस्तों गूगल पर जाकर इसके ऑफिसल वेबसाइट पर आ जाएंगे जैसे ही दोस्तों गूगल पर सच करेंगे दिल्ली स्टेट हेल्ट मिसन तो इसके ऑफिसल नोटिफिकेशन पेच प को मिलेगा अबर्टाइजिंग वालकिन इंटर्व्यू पर वहारियस पोस्ट जैसे ही दोस्तों यहां पर आप क्लिक करेंगे तो आप सभी के सामने एक नया पेच जो यहां पर बेगी कि यह आप सभी में और गॉँआ है यह जो पूरे तरह से कॉंट्रेक्ट बेस हैं सबसे पहले दोस्तों यहां पर उन उमिद्वारों को अर्विटाइजिंग के तहत यहां पर जो है उनके इंटर्व्यू के बेस पर ही यहां पर जो है इस वेकैंसी के लिए यहां पर उठाया जाएगा सबसे पहले दोस्तों यहां पर पांच वेकैंस psychiatrist nurse की, psychiatrist social work की और community nurse की यहाँ पर जो vacancy का रखी गई है वो 5 है social work की यहाँ पर जो है चार है, community nurse की चार है जिसके interview 16, 15 और 16 को रखे गए है इस तारीक को आप सभी को यहाँ पर दोस्तों इस address पर यहाँ पर जो है reporting time आप सभी का interview का जो है यहाँ पर जाते हैं कि second civil line दिली 24 पर उमिद्वारों को साड़े 10 तक यहाँ पर जो है candidate को हाजिर होना पड़ेगा और वहाँ पर अपनी reporting time पर आकर अपने इंटर्व्यू के लिए यहाँ पर जो है उन्हें वहाँ बुलाया जाएगा इसमें आप सभी का सिर्फ interview होगा जिसमें interview के अंदर जो है आप सभी की skill और written की जो है जो है इस टेस्ट इसमें की जाएगी जिसमें की सारे उमिद्वारों को यहाँ पर जो है apply करना है capital later में application form बद्वारों को फिल करना है दो साथ दो साथ यहां पर दो पार्फ़ूट साथ ही आपने डॉक्मेंट डी ओबी सर्टीफिकेट टेन सर्टीफिकेट मार्चेट यहां पर जो है आप सभी के मार्कषिट चैटिफिकेट आप सभी के experience certificate वर्किंग पुडिशन में का सटीफिक के लिए दोस्तों यहां पर इंपॉर्टेंट फंसने बताया गया है कि एज में रिलेक्सेशन दोस्तों यहां पर जो 85,000 hundred & fifty यहां पर आप सब्सक्राइं में पटन चाहिए और साथ बूसर आफ इंडिया से निए दो साल का आप सभी को साथ वर्किंग सर्टिफिकेट होने चाहिए यहां पर जो है क्लीनिक की करते हैं तो यहां पर जो है यहां पर आपने नर्स आप सभी के पास और आप सभी के पास यहां पर जो है नर्सिंग काउंसें और おड़िए उर नर्सिटिटी और उर किसी भी इनविर्स्टेटी से आप सभी के जो है रिके नाइजd है नर्सिंग एन इन कॉंसलर्ट से तो आप इसके अंदर अपलाई कर सकते हैं तो यहाँ पर दोस्तों यह सारी परिकेरिया जो है यहाँ पर बताए कर सकते हैं दो साल का पर आप सभी के पास mental health physician social work की certificate होनी चाहिए अगर कौम है यहाँ पर common nurse में करते हैं तो बीसी nursing होनी चाहिए आप सभी के जो आपका registration है वो nursing council of India सुनी चाहिए और यहाँ पर दो साल का experience होने चाहिए working in hospital के अंदर आप आप सभी के पोस्ट कोड यहाँ पर पोस्ट कोड जो है अप्लिकेशन नेम जो है सारी capital नेटर में father name date of birth आप सभी के category आप सभी के यहाँ पर क्वालिफिकेशन यहाँ पर passport size photo यहाँ पर आप सभी को लगा सब्सक्राइब करना है और यहाँ पर दोस्तों इस address पर आपको यहाँ पर फेज़ देना है तो दोस्तों यहाँ पर दिली एस्टेट में जो के लिए जो के लिए वह सकते हैं कि इसके अंधर जो आप सभी को चैलरी दी जारी है वह काफी ज्यादा अच्छी दी जारी है तो इसके रिगार्डिंग हमारे पास और कोई information आएगी तो आप सभी कुझ जुरू से गया अफ्य मिलते दूस्त अगले वीडियो में तब तुझ जाहिंदे